तो chhattisgarh में prayogshala technician bharti परीक्षा 2023 260 पदों पर जो है chhattisgarh में prayogshala technician bharti परीक्षा जो है निकल कर आया है और 260 पोस्ट जो है chhattisgarh में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वैकेंसीज हैं। तो आखिरकार जो है chhattisgarh में prayogshala technician 260 पदों पर भर्ती परीक्षा का cut off marks जो है कितना होगा, कितने नंबर, कितने रैंक वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन जो है हो पाएगा, chhattisgarh में आप जो है किस तरह से prayogshala technician bharti परीक्षा में अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं, कितने क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे, cut off marks 2023 किस तरह से होने वाला है। अगर हम बात करें सैलरी की आपके, तो prayogshala technician bharti परीक्षा में आपको जो है 25,300 रुपये आपको जो है सैलरी मिलेगा। 25,300 रुपये आपको जो है हर एक महीने, जो कि आप में से हर एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा है, 25,300 रुपये सैलरी। देखिए, सोचने में बहुत अच्छा लगता है कि 25,300 रुपये सैलरी मिलेगा, लेकिन बात यह है कि आप इसके लिए किस तरह से मेहनत कर रहे हैं। अगर आप इसके लिए मेहनत करना चाहते हो तो अच्छे से करना, हार्ड वर्क अच्छे से करना, खुद के ऊपर बिलीव करना, फुल एफर्ट लगाओ, फुल पैशनेट होकर आपको जो है काम करना है, आपको मेहनत करना है, तब जाके आपको जो है 25,300 रुपये जो आप prayogshala technician bharti परीक्षा में जो 260 पोस्ट आप लोगों के लिए निकल कर आए हैं, इसमें एक बेहतर सैलरी, एक अच्छा खासा सैलरी आपको जो है मिल पाएगा और आपके जितने भी सपने हैं, आपके जितने भी ड्रीम्स हैं, वो सभी सपने, वो सभी ड्रीम जो है साकार हो पाएंगे। देखो, सपने तो सभी लोग देखते हैं, लेकिन सभी के सपने पूरे हो ये चीज़ें बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। सपने सभी लोग देखते हैं, लेकिन सपने जो है सभी के पूरे नहीं होते, क्योंकि सपने तो उन्हीं के पूरे होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, जो हार्ड वर्क करते हैं, जो फुल एफर्ट पैशनेट के साथ काम करते हैं, जिन्हें अपने आप के ऊपर बिलीव होता है, जिन्हें खुद के ऊपर बिलीव होता है, जिन्हें अपने आप के ऊपर भरोसा है, खुद के ऊपर भरोसा है, मतलब उसको कोई नहीं हरा सकता। अगर आपको भी अपने आप पर जो है बिलीव है, खुद के ऊपर भरोसा है और अभी अभी और अभी तक आपको अगर सफलता नहीं मिल पा रहा है, आपको कामयाबी नहीं मिल पा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं, एक टाइम आएगा, एक वक्त आएगा जब आपका भी समय बदलेगा, जब आपका भी वक्त बदलेगा। बस उस वक्त के लिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना है कि कब आपका टाइम आ जाए या कब आपका समय बदल जाए या कब आपकी ज़िंदगी जो है बेहतर हो जाए, ये किसी को भी पता नहीं होता, ये किसी को भी एहसास ही नहीं होता। आपको लगता है ना कि हर बार मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, लेकिन मैं यही कहता हूँ कि कोई भी चीज़ हो, कितना भी ज़िंदगी में वो दिक्कतें, वो प्रॉब्लम्स, वो परेशानी आपको कितना भी ज़्यादा क्यों फेस ना करना पड़े, एक टाइम के बाद, एक समय के बाद वो सभी चीज़ें जो है रिजॉल्व हो जाते हैं, वो सभी चीज़ें जो है सॉर्ट आउट हो जाते हैं। तो इस चीज़ पर जो है बिलीव करना और मेहनत करना, आपको सिर्फ कंसंट्रेट करना है, एक ही चीज़ पर जो है फोकस करना है, एक ही चीज़ पर जो है काम करते रहना, काम करते जाओ करते जाओ। रिज़ल्ट के बारे में ज़्यादा मत सोचो कि रिज़ल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, रिज़ल्ट बेहतर होगा या फिर नहीं होगा। ज़रूर बेहतर होगा, क्यों बेहतर नहीं होगा? अगर आप अच्छे से काम करोगे, अगर आप अच्छे से हार्ड वर्क करोगे तो रिज़ल्ट जो है डेफिनेटली बेहतर ज़रूर होगा। थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा वक्त लगता है, लेकिन वक्त जो है बदलता ज़रूर है, समय आपका ज़रूर आएगा। क्योंकि समय समय एक ऐसा चीज़ है जो आज आपको लगता है कि समय शायद हमारा सही नहीं चल रहा है या हमारा वक्त नहीं आया है, तो कोई बात नहीं, उस वक्त के लिए भी थोड़ा सा वक्त लगता है। आप में वो पैशंस होना चाहिए। जो भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हैं, जिन्होंने भी बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल किया, बहुत ज़्यादा सक्सेस है और उनकी एक बेहतर लाइफ स्टाइल है, उनके पास एक अच्छा खासा पैसा है, वो अपने सभी सपनों को जो है पूरा कर सकते हैं। तो उनके अंदर भी वो पैशंस होगा, उनके अंदर वो भी सब्र होगा, उनके अंदर भी वो हार्ड वर्क होगा, वो जज्बा जोश जुनून होगा। बस वही जोश जुनून, वही एफर्ट आपको जो है अपने अंदर जो है लाना है। और जब आपके अंदर ये सभी चीज़ें आ जाएगा तो आपको भी सफलता मिल जाएगा, आपको भी कामयाबी मिल जाएगा, आपके भी सभी सपने, आपके भी सभी ड्रीम जो है पूरे हो पाएंगे। बस उस सपनों को पूरा करने के लिए थोड़ा सा काम कीजिए, थोड़ा सा मेहनत करना, थोड़ा सा हार्ड वर्क करना, जितना ज़्यादा हो सके मेहनत पर बिलीव करना है। क्योंकि अगर आपको अपने आप के ऊपर ही अगर बिलीव नहीं होगा तो फिर कैसे चलेगा। आप ये क्यों एक्सपेक्ट करते हो कि सामने वाला मेरा तारीफ़ करे या सामने वाले मेरे बारे में अच्छा बोलेगा तभी मैं कुछ चीज़ कर पाऊँगा, तभी मैं आगे बढ़ पाऊँगा। ये चीज़ें बिल्कुल भी मत करो। सामने वाला कभी भी नहीं चाहता कि तुम कामयाब हो, सामने वाला बिल्कुल भी नहीं चाहता कि तुम्हें कामयाबी मिले या तुम्हें सक्सेस मिले या तुम्हारे सपने या तुम्हारे ड्रीम जो है पूरे हो। सामने वाला तो हर एक दिन तुम्हें डाउनफॉल में देखना चाहता है, वो चाहता है कि कब इसका जो है डाउनफॉल आए। जब तुम्हारा डाउनफॉल आता है ना तब वो उनको बहुत अच्छा लगता है। वो तुम्हारे चेहरे, तुम्हारे सामने तो नहीं बोलेंगे, लेकिन पीठ पीछे वो चीज़ें करते हैं। तो ऐसे लोगों से बच के रहना, सिर्फ अपने आप पर जो है कंसंट्रेट करना, फोकस करना, जितना ज़्यादा हो सके पढ़ाई करो, जितना ज़्यादा हो सके अपने कैरियर के ऊपर ही ध्यान दो, क्योंकि कैरियर ही सबसे मेन प्रायोरिटी होना चाहिए। कैरियर पर ही आपको जो है फोकस करना है, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो आपको सफलता दिलाएगा, यही चीज़ें जो आपको कामयाबी दिलाएगा और कोई भी साथ नहीं देने वाला आपका।
सक्सेस, एक बार अगर आपको कामयाबी मिल गया ना, एक बार अगर आपके सभी सपने, एक बार अगर आपके सभी ड्रीम जो है पूरे हो गए, उसके बाद ज़िंदगी में आप जो चीज़ करना चाहते हो वो चीज़ करो, लेकिन उसके लिए सबसे पहले जो है पढ़ाई करो, उसके लिए सबसे पहले मेहनत करो और इन सभी गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज एग्ज़ाम्स को जो है क्वालिफाई करो। एक बार अगर आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो जाएगा तो आपके सभी सपने, आपके सभी ख्वाब, आपके सभी ड्रीम जो है पूरे हो पाएंगे। बस मैं आपसे यही बोलना चाहता हूँ कि मेहनत करना ज़िंदगी में कभी भी मत छोड़ना। आने वाला जो टाइम होगा, आने वाला जो वक्त होगा, आने वाला जो समय होगा, वो आज से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। तो आने वाले टाइम को या आने वाले वक्त को या आने वाले समय को आज से कहीं ज़्यादा बेहतर बनाना, तो उसके लिए आपको अभी काम करना होगा। प्रेजेंट में आपको जो है काम करना होगा। प्रेजेंट ब्राइट्स और फ्यूचर ब्राइट्स। अगर हम expected cut off marks की बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो पचहत्तर से यदि अस्सी नंबर यदि आपका आ रहा है, पचहत्तर से अस्सी नंबर यदि आपका बन रहा है, सिलेक्शन हो पाएगा। ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हो तो सत्तर से जो है पचहत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। एससी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो तो पैंसठ से जो है सत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन इसमें होगा। और वही यदि आप जो है एसटी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो, एसटी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपका जो है साठ से पैंसठ नंबर आपका होना चाहिए। अगर इतने नंबर आ रहा है, इतने नंबर बन रहा है, सिलेक्शन ले पाएंगे। तो छत्तीसगढ़ में जल्द ही आप लोगों के लिए prayogshala technician के 260 पदों पर जो है आपके भर्ती होने वाला है। और ये 260 पोस्ट डेफिनेटली आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम्स को क्वालिफाई करने के लिए, ज़िंदगी में आपके आगे बढ़ने के लिए, सफलता हासिल करने के लिए, एक अच्छा लाइफ स्टाइल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है, बहुत ही ज़्यादा मैं अच्छा पोस्ट है। बस तैयारी करना, बस मेहनत करना, यही चीज़ें हैं जो आपको कामयाबी दिलाएगा। I hope videos आपको जो है पसंद आया हो। वीडियो अगर आपको जो है पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। बस यही बोलना चाहता हूँ, बस मेहनत करना, खुद के ऊपर जो है बिलीव करना। Thank you so much.